Hello everyone, welcome back to my channel. आज आप सबके लिए मैं बहुत ही आसान से custard की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको हम एकदम कम इंग्रेडिएंट के साथ घर पर ही बनाकर तैयार करेंगे। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ डेढ़ लीटर गाय का दूध ले लिया है। इसको मैंने बॉईल होने के लिए रख दिया है। आप इसकी जगह डेयरी वाला दूध भी यूज़ कर सकते हैं, बस आप टोन्ड मिल्क ना यूज़ करें। दूध में हम एक बॉईल आने देंगे और आप देख सकते हैं दूध में बॉईल आने लगा है। जैसे ही दूध में एक बॉईल आ जाता है, फ्लेम को हम एकदम लो कर देंगे और एक कड़छी से इस तरीके से इसे हम चलाते रहेंगे। इसे चलाते हुए छः से सात मिनट तक हमें इसे पका लेना है। इसे हमें थोड़ा सा गाढ़ा करना है। छः से सात मिनट होने के बाद आप दूध की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, दूध पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है। इसी स्टेज पे मैंने यहाँ एक कटोरी ले ली है और कटोरी में थोड़ा सा दूध हम अलग करेंगे, जो हम इसी रेसिपी में यूज़ करने वाले हैं आगे। ये दूध मैंने यहाँ रख लिया है। इसमें अब हम सबसे पहले custard पाउडर डालेंगे, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है हमारी रेसिपी का। मैंने यहाँ total three tablespoon custard powder डाल दिया है। जो टेबल स्पून हम खाना खाने के लिए यूज़ लेते हैं, बस उसी से मैंने थ्री टेबल स्पून पाउडर डाल दिया है। इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, बिल्कुल भी लम्स इसमें हमें नहीं रहने देने हैं। इसी तरीके से लगातार चलाते हुए आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स हो गया है। मैंने यहाँ वनीला फ्लेवर का पाउडर यूज़ किया है, आप अपनी पसंद का कोई भी पाउडर ले सकते हैं। दूध को भी अब हम चेक कर लेते हैं। दूध में ये जो पाउडर वाला मिक्सचर हमने तैयार किया है, इसको थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल देंगे और फ्लेम को हम हाई कर लेंगे। लगातार इसे हमें चलाते रहना है, अब इसे हमें बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। अब इसे पकाते हुए चार से पाँच मिनट हो गए हैं और आपको इसकी कंसिस्टेंसी मैं दिखाती हूँ, ये कितना थिक हो गया है पहले से। एक कच्चे से हम इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ये पहले से काफ़ी थिक लग रहा है। बस दो मिनट के लिए हमें इसे हाई फ्लेम पे और पका लेना है। लास्ट के स्टेज पे इसे हमें बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, लगातार चलाएंगे ताकि ये बिल्कुल भी लगे ना। उसके बाद मैंने यहाँ आधा कप चीनी इसमें डाल दी है। वेट में देखें तो यहाँ मैंने सेवेंटी ग्राम चीनी इसमें डाल दी है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन ये एकदम परफेक्ट है। चीनी डालते ही थोड़ा पतला हो जाएगा, तो इसे दो से तीन मिनट के लिए हम हाई फ्लेम पे पका लेंगे। और इसके बाद इस तरीके से कड़छी से हमें इसे कोट करके देख लेना है अंगुली से। ये एकदम बढ़िया कोट हो रहा है, मतलब ये एकदम तैयार है। आप देख सकते हैं ये काफ़ी थिक हो गया है। अभी थोड़ा सा लिक्विड ही आपको ये लग रहा होगा, लेकिन बस हमें फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। दो घंटे के लिए हम इसे फ्रिज में रख देंगे और दो घंटे बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए दो घंटे हो गए हैं और ये पहले से काफ़ी थिक हो गया और एकदम चिल्ड है ये अभी। आप फ्रिज में इसको ज़रूर रखें, उसके बाद ही इसे सर्व करें। और पहले से हमें इसमें फ्रूट्स ऐड नहीं करने हैं, जब हम इसे सर्व करेंगे तभी हम इसमें फ्रूट्स ऐड करेंगे। फ्रूट्स को मैंने यहाँ कट करके रखा था, थोड़े से मैंने यहाँ अनार इसमें डाल दिए। आप अपनी पसंद का कोई भी फ्रूट इसमें डाल सकते हैं।
फ्रूट्स को मैंने फ्रिज में रख दिया था, जिससे फ्रूट्स भी एकदम ठंडे हो गए हैं। और इसके बाद मैंने हाफ़ एप्पल के स्लाइस करके इसमें डाल दिए। थोड़े से अंगूर के दाने भी मैंने इस तरीके से कट करके इसमें डाल दिए हैं और हाफ़ बनाना भी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। ये सारे फ्रूट्स custard में बहुत टेस्टी लगते हैं। अगर आपको इनमें से कोई फ्रूट पसंद ना हो तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन आप एक बात का ज़रूर ध्यान रखें, जब भी आप custard सर्व करने वाले हैं उसी टाइम इसमें फ्रूट्स ऐड करें, नहीं तो फ्रूट्स अपना पानी रिलीज़ कर देंगे और custard बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेगा खाने में। मैं इसको अभी सर्व करने वाली हूँ, इसीलिए मैंने फ्रूट्स इसमें ऐड कर दिए हैं। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। ऐसी अमेजिंग सी और हेल्दी रेसिपीज़ के लिए अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.